हेलो स्टूडेंट्स, मोस्टली हम एडजेक्टिव के साथ ly लगाकर adverb बनाते हैं। जैसे क्वाइट एडजेक्टिव है, इसके साथ ly लगा के क्वाइटली बना। बैड एडजेक्टिव है, इसके साथ ly लगाया तो बैडली adverb बना। एक्यूरेट एडजेक्टिव है तो इसके साथ ly लगाया तो एक्यूरेटली एडजेक्टिव बना। इसी प्रकार से वार्म एडजेक्टिव के साथ ly लगाकर वार्मली एडजेक्टिव बना। तो इस तरह से मोस्टली हम क्या करते हैं कि एडजेक्टिव के साथ ly लगा के हम adverb बनाते हैं। इस प्रकार की जो adverb बनती हैं उनको हम adverb of manner कहते हैं। मतलब ऐसी जो adverbs होती हैं जब भी हम इनको किसी सेंटेंस में यूज करते हैं तो ये हाउ का रिप्लाई होती हैं। ठीक है, जैसे कुछ सेंटेंस देखते हैं, जैसे sit there quietly and listen to this music, वहाँ चुपचाप बैठो और इस संगीत को सुनो। तो यहाँ पे देखिए सिट देयर, वहाँ पे बैठो, कैसे बैठो, क्वाइटली। तो ये जो क्वाइटली जो वर्ड है ये हाउ का रिप्लाई है। इसी प्रकार से आई डिडंट प्ले बैडली, मैं बुरा नहीं खेला। तो मैं नहीं खेला, कैसे नहीं खेला, बैडली। तो ये भी हाउ का रिप्लाई है बैडली, तो ये भी adverb of manner है। इसी प्रकार he reported accurately what they said, उन्होंने जो कहा वह ठीक ठीक कहा। तो यहाँ पे ये जो एक्यूरेटली है ये भी हाउ का रिप्लाई है। ही रिपोर्टेड, उन्होंने जो उन, आ, उन्होंने जो कहा वो ठीक ठीक बताया, तो मतलब ही रिपोर्टेड उसने बताया, एक्यूरेटली, एक्यूरेटली मतलब कैसे बताया, तो ये भी हाउ का रिप्लाई है। इसी प्रकार he nodded and smiled warmly, उसने सिर हिलाया और गर्म जोशी से मुस्कुराया। तो यहाँ पर जो ये वार्मली है ये हाउ का रिप्लाई है, ये बता रहा है कि वो कैसे मुस्कुराया। तो इस प्रकार से जब हम इस तरह से एडजेक्टिव के साथ ly लगा के कोई adverb बनाते हैं तो ऐसी adverb सेंटेंस में जब भी हम यूज करते हैं तो वो हाउ का रिप्लाई होती है और ऐसी adverb adverb of manner कहलाती है। तो यहाँ तो हमने देखा कि हमने जब एडजेक्टिव के साथ ly लगाया तो हमने इस एडजेक्टिव की स्पेलिंग में कोई परिवर्तन नहीं किया, सिर्फ ly लगाया और ये adverb बन गई। ठीक है, इसी प्रकार देखिए ये एक्यूरेटली और ये वार्मली के साथ ly लगाया तो वार्मली बन गया, ये वार सॉरी ये वार्म के साथ ly लगाया तो वार्मली बन गया। ठीक है, तो इस तरह से हम एडजेक्टिव के साथ ly लगाकर adverb बनाते हैं। लेकिन कुछ एडजेक्टिव ऐसे होते हैं जिनके साथ हम सीधा ly लगाते हैं, एडजेक्टिव की स्पेलिंग में कोई फेरबदल नहीं करते हैं। लेकिन कई बार क्या होता है कि हमें एडजेक्टिव के साथ जब हम ly लगाते हैं तो हमें एडजेक्टिव की स्पेलिंग में थोड़ा सा चेंज करना पड़ता है। जैसे जिस एडजेक्टिव के लास्ट में वाई होता है, जैसे नेस्टी देखिए, तो इस इसके साथ जब हम ly लगाएंगे तो पहले वाई को आई में चेंज करेंगे और फिर ly लगाएंगे तो हो जाएगा नेस्टिली। इसी प्रकार जिस एडजेक्टिव के लास्ट में le होता है तो उसके साथ अगर हम ly लगाकर adverb बनाएं तो ये जो le है लास्ट में इसको हमें ly करना पड़ता है। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए जेंटली, जेंटल है, इसमें लास्ट में le है, तो इसकी जब हम adverb बनाएंगे तो इसके लास्ट में जो le है इसको देखिए ly कर किया है यहाँ पे।
इसी प्रकार से जैसे एकेडमिक है तो लास्ट में देखिए आई सी है तो जिस भी एडजेक्टिव के लास्ट में आई सी होता है उसके साथ जब एल वाई लगा के adverb बनाते हैं तो हमें उसके साथ ए डबल एल वाई लगाना होता है। जैसे यहाँ पे देखिए एकेडमिक है तो एकेडमिक के साथ ए डबल एल वाई लगाया तो देखिए एकेडमिकली बन गया। लेकिन इसका कुछ एक्सेप्शंस भी होते हैं, जैसे पब्लिक है, ठीक है, जैसे पब्लिक है तो इसमें भी आई सी है लास्ट में, लेकिन इसके साथ जब इसके साथ जब एल वाई लगाते हैं और एल वाई लगा के adverb बनाते हैं तो इसके साथ हम सीधा एल वाई लगा देते हैं, ठीक है ना, ए डबल एल वाई नहीं लगाते हैं। इसी प्रकार से ट्रू है देखिए तो तो जिस एडजेक्टिव के लास्ट में यू ई होता है उसको जब हम एल वाई लगा के adverb बनाते हैं तो लास्ट का जो ई है वो हटा देते हैं और एल वाई लगा देते हैं। तो जैसे यहाँ पे ये ट्रू था तो लास्ट में यू ई है तो इसके साथ इसको साथ जब एल वाई लगा के adverb बनाएंगे तो लास्ट का जो ई है ये हटा दिया, ठीक है ना, और फिर एल वाई लगाया तो ये ट्रूली बन गया। इसी प्रकार से टेरिबल है तो जो टेरिबल है तो इसका जब adverb बनाया एल वाई लगा के तो टेरिबली बना। तो इसके लिए आपको क्या ध्यान रखना है कि जिस भी एडजेक्टिव के लास्ट में A B L E I B L E, ठीक है ना, ये हो तो उसके साथ जब वाई लगाएंगे तो हम लास्ट का जो ई है, ये जो लास्ट का जो ई है इसको हटा देंगे और जो है वाई इसके साथ हम जो है लास्ट का ई हटा के उसके साथ उसकी जगह हम वाई लिख देंगे। तो ये टेरिबल है तो लास्ट का ई हटा दिया और उसके साथ देखिए ई की जगह हमने वाई लिख दिया, मतलब लास्ट के ई को वाई में कन्वर्ट कर दिया तो टेरिबली हो गया, ठीक है। तो इस तरह से हमें ये चीज़ें ध्यान रखनी पड़ती हैं कि बहुत से मोस्टली हम क्या करते हैं कि जो एडजेक्टिव होते हैं उनके साथ हम एल वाई लगा के उनकी adverb बनाते हैं और, और इस प्रकार से एडजेक्टिव के साथ एल वाई लगा कर बनी adverb जो है वो सेंटेंस में हाउ का रिप्लाई होती है और वो adverb of manner कहलाती है। लेकिन क्या होता है कि जो भी adverb एल वाई पे समाप्त होती हैं, ठीक है ना, जो भी adverb एल वाई पे समाप्त होती है, मतलब जिन भी adverbs के लास्ट में ly होता है, तो ऐसा नहीं है कि वो सारी ही adverb of manner होंगी। यहाँ पे देखिए not all adverbs ending in L Y are adverbs of manner, मतलब जिस भी adverb के लास्ट में ly है तो इसका मतलब आपको ये नहीं समझना है कि वो सारी adverb of manner होंगी। Some are adverb of degree, कुछ L Y adverbs adverb of degree भी होती हैं, जैसे एक्सट्रीमली, स्लाइटली, ठीक है, जैसे I enjoyed the course immensely, sales fell slightly last month. तो यहाँ पर जो स्लाइटली है या इमेंसली है या एक्सट्रीमली है, तो ये जो adverbs होती हैं ये adverb of manner नहीं होती है बल्कि adverb ऑफ degree होती हैं। जब हम इनको किसी सेंटेंस में यूज़ करते हैं तो ये how much का रिप्लाई होती हैं। तो adverb ऑफ degree हमेशा किसका रिप्लाई होती है सेंटेंस में, how much.
तो I enjoyed the course, मैंने कोर्स को एंजॉय किया, हाउ मच इमेंसली। यहाँ पर देखिए सेल्स फेल, जो सेल्स है वो गिर गई, कितनी गिर गई, हाउ मच स्लाइटली, ठीक है। तो ये हाउ मच का रिप्लाई है। तो जब भी कोई adverb ly पे समाप्त होती है तो उसको हम adverb of manner मानने की गलती नहीं करनी चाहिए कि वो adverb हमेशा ही adverb of manner होगी, वो adverb of degree भी हो सकती है। Examples extremely, slightly, immensely. Next है a few adverbs of time, duration और frequency such as presently, briefly and weekly. कहने का मतलब है कुछ ly adverbs ऐसी होती है जो adverb of time भी हो सकती हैं, adverb ऑफ ड्यूरेशन भी हो सकती हैं, adverb of frequency भी हो सकती हैं, जैसे प्रेजेंटली, ब्रीफली और वीकली। ठीक है, प्रेजेंटली adverb of time होती है, ब्रीफली adverb ऑफ ड्यूरेशन है, वीकली, मंथली, ईयरली, तो ये adverb of frequency होती हैं। ये देखिए सभी जो हैं ly पे समाप्त है, मतलब इन सभी के लास्ट में ly आ रहा है। तो जो भी adverb जिसके लास्ट में ly आता है वो हमेशा adverb of manner नहीं होती है, adverb of time, duration, frequency भी हो सकती है। एग्जाम्पल देखिए, they are playing cricket presently, तो वो हाल ही में क्या कर रहे हैं, वो क्रिकेट खेल रहे हैं। तो ये प्रेजेंटली जो है ये व्हेन का रिप्लाई है, तो व्हेन का रिप्लाई adverb of time होता है, तो यहाँ पर ये adverb of time है। नेक्स्ट देखिए, at ten fifteen A M soldiers briefly opened fire again, तो यहाँ पे जो ब्रीफली है ये adverb ऑफ ड्यूरेशन है। ब्रीफली मीन्स होता है थोड़े समय के लिए, तो यहाँ पर adverb ऑफ ड्यूरेशन है। नेक्स्ट है I pay my servant rupees ten thousand monthly, तो यहाँ पे जो ये मंथली है ये adverb of frequency है। तो इस प्रकार से जो भी adverb जो लास्ट में जिसके ly आता है वो adverb of time, duration और फ्रीक्वेंसी भी हो सकती है। नेक्स्ट है जिस adverb के लास्ट में ly आता है वो adverb of place भी हो सकती है, जैसे लोकली, इंटरनेशनली, ठीक है, वो लिंकिंग वो adverb भी हो सकती है जैसे कॉन्सिक्वेंटली। सेंटेंस adverb भी हो सकती है जैसे एक्चुअली। सेंटेंस adverb वो होती हैं जो सारे सेंटेंस को फोकस करती हैं, जैसे they live locally and they have never caused any bother, तो यहाँ पर जो लोकली है ये adverb of place है। नेक्स्ट है these efforts have received little credit internationally, तो यहाँ पे इंटरनेशनली adverb of place है। नेक्स्ट है they did not preach consequently they they reached a vastly wider audience, तो यहाँ पे कॉन्सिक्वेंटली जो है लिंकिंग adverbs है। लिंकिंग adverbs कैसे है, क्योंकि दो क्लोजेस को आपस में कनेक्ट कर रही है। नेक्स्ट है they there still remains something to say several things actually, यहाँ पे जो एक्चुअली ये सेंटेंस adverb है। तो इस प्रकार से ये सभी adverbs देखिए ly पे समाप्त हो रही है, इन सभी के लास्ट में ly आ रहा है, लेकिन ये adverb of मैनर्स नहीं है। लोकली और इंटरनेशनली adverb ऑफ place है, कॉन्सिक्वेंटली adverb ऑफ ये जहाँ पे लिंकिंग adverb है और एक्चुअली यहाँ पे adverb ये जो है सेंटेंस adverb है। ठीक है, तो इन सभी के लास्ट में ly आ रहा है, लेकिन फिर भी adverb of manner नहीं है। तो thanks for watching this video, happy learning, bye bye.